CELL SIGNALLING जो है वो अगर आप इस प्लेनेट पे देखें, कोई भी क्रिएचर हो, चाहे इंसेक्ट हो, चाहे अर्थवर्म हो, चाहे बर्ड्स हो, चाहे मैमेलियन हो, कोई भी हो, चाहे अमीबा हो, ये सारे जो इनका बायोलॉजिकल जो function है दोस्तों, वो CELL SIGNALLING के जरिए ही होता है। हमारे और अदर क्रिएचर में क्या फ़र्क है कि हमारी जो बॉडी है लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लेक्स है as compare to a single amoeba और ग्रास होपर और अर्थवर्म, उसके जो कंपेयर अगर करें तो उसके मुकाबले में हमारी बॉडी थोड़ी कॉम्प्लेक्स है। लेकिन हर ऑर्गेनिज्म जो काम करता है वो सेलुलर लेवल पे काम करता है CELL SIGNALLING के जरिए। सिंपल टर्मिनोलॉजी अगर सिंपल वे में बोले कि CELL SIGNALLING है क्या, वेरी सिंपलेस्ट अगर डेफिनेशन हम दें तो ये एक्चुअली CELL SIGNALLING जो है ये एक तरह का कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन किसके बीच का कम्युनिकेशन? ये कम्युनिकेशन है आपका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट एंड सेल के बीच का, within the cell and from cell to cell, एक सेल से दूसरे सेल का, और सेल का जो है एक्सटर्नल जो एनवायरनमेंट है आउटर साइड, उसका जो कम्युनिकेशन है किसके जरिए? सिग्नल के जरिए, सिग्नल के थ्रू, तो उसको हम बोलते हैं सेल की सिग्नलिंग, सेल की सिग्नलिंग। दोस्तों हमारा कोई भी जो है system, biological system, specially about biological system, वो सिग्नलिंग के जरिए ही अलाइव और एक्टिव है, वो उसी के जरिए काम करता है, CELL SIGNALLING के जरिए। इस वक्त अगर मैं प्रेजेंट मोमेंट में अलाइव हूं because हमारे अंदर CELL SIGNALLING जो चल रही है, हर सेल के अंदर, हर सेल इस वक्त जो है प्रोटीन बना रहा है, हर सेल जो है उसका जेनेटिक मशीनरी जो है वो ऑन एंड ऑफ हो रहा है, चल रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है, मेटाबॉलिज्म हो रहा है। कोई भी चीज जो होता है वो सेलुलर लेवल पे होता है एंड थ्रू CELL SIGNALLING. तो ये जो पाथवे है CELL SIGNALLING का, जिसको CELL SIGNALLING ट्रांसडक्शन भी कहते हैं, CELL SIGNALLING कहते हैं, आज हम वो जो है उसके बेसिक कंसेप्ट को, उसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप कहिए, जो fundamental aspect of cell signalling है बायोलॉजिकल सिस्टम का, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। स्पेशली हम बात करेंगे दो चीजों के बारे में, क्योंकि CELL SIGNALLING अगर होती है बायोलॉजिकल सिस्टम में तो दो सबसे अहम जो एलिमेंट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट दो एलिमेंट है, वो है ligand और receptor.
Ligand और receptor के बगैर कोई CELL SIGNALLING नहीं हो सकती है और सेल के अंदर कोई ऐसा वाइब्रेशन नहीं हो सकता है, कोई ऐसा बायोलॉजिकल एक्शन नहीं हो सकता है। तो यही हम बात करेंगे CELL SIGNALLING. CELL SIGNALLING जो है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोलॉजिकल सिस्टम में। सिग्नलिंग क्या है? सिग्नल मतलब आप आम जिंदगी में भी देखिए कि आदमी जो है अगर कोई काम कर रहा है तो वो सिग्नल ही पाता है। सपोज करिए आपको ऑफिस जाना है तो सिग्नल है कि हमें जाके काम करना है, कोई मीटिंग में जाना है इट इज़ आल्सो सिग्नल, आप अगर ट्रैफिक में है तो सिग्नल, ठीक है। हर मोमेंट पे सिस्टम या हर मोमेंट पे जो आप डेली लाइफ में जो करते हैं वो कोई ना कोई सिग्नल के जरिए ही करते हैं। विदाउट सिग्नल लाइफ जो है इस प्लेनेट पे एग्जिस्ट नहीं कर सकता है, ये आप जानते हैं। अब तो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक तो हो नहीं सकता CELL SIGNALLING. रिसीविंग सिग्नल क्या होता है? पहले सिग्नल को रिसीव किया जाता है सेल के जरिए। सेलुलर लेवल की बात कर रहा हूं क्योंकि सारी चीजें जो होती है वो सेलुलर लेवल पर होती है। तो पहले सेल जो है सिग्नल को परसीव करता है, रिसीव करता है, फिर उसको अपने सिस्टम में ट्रांसफॉर्म करता है और फिर उसे सिस्टम में इंटीग्रेट करता है। उसके बाद जो है ना सिस्टम के अंदर एक्शन शुरू होता है, ड्रामा शुरू होता है, डांस शुरू होता है, जिसको हम बोलते हैं biological action, biological function, biological activity, कोई भी नाम दे सकते हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पे बायोलॉजिकल सिस्टम की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आप लोग जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं CELL SIGNALLING. सिंपल वे है definition, signal receive by the cell, process, उसको प्रोसेस करेगा, इंटीग्रेट करेगा, फिर उसको ट्रांसफॉर्म करेगा within the system, within the cellular system, that is called cell signalling. तो CELL SIGNALLING तभी पॉसिबल है जब हम बात करें ligand और receptor की। Ligand, ligand क्या होता है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं ligand की। Ligand क्या है? एक्चुअली ligand जो टर्म आया biochemistry, in the term of biochemistry और फार्माकोलॉजी की बात करें, ligand का मतलब होता है to bind, ligation, binding, docking, binding, किससे? Receptor से। अगर हम इसको डिफाइन करें तो ligand bind with the biomolecule to serve a biological process. Ligand क्या है? Ligand जो है वो बाइंड करता है बायोमोलिक्यूल से, फॉर एग्जांपल receptor, और वो बाइंड करके सर्व करता है biological process, the biological action या function, उसको हम बोलते हैं ligand. इन कॉन्ट्रास्ट अगर अपोजिट देखें कि अगर ligand किसी और प्रोटीन से बाइंड, receptor क्या प्रोटीन है, अगर किसी और प्रोटीन से बाइंड करता है बॉडी के अंदर, लेकिन उसमें एक्शन जनरेट नहीं होता है, कोई एक्शन नहीं होता है, तो वो receptor नहीं है। Receptor वही है अगर उसको हिट करने के बाद अगर there is some drama, there is some dance within the system, biological drama, biological function, उसको हम बोलते हैं ligand. क्या बोलते हैं? Ligand. तो देखिए दोस्तों, ligand जो है, ligand क्या होता है? To bind, to bind, to bind with, ये क्या है? ये है receptors. ये क्या है? Receptors, receptors. दोस्तों ये सेल है, ये इसकी मेम्ब्रेन है, ये यहां पे इसके receptor है, तो ये receptor है और ये ligand है। दोस्तों ligand जो होता है वो सबस्ट्रेट भी हो सकता है, सबस्ट्रेट। Ligand एक्चुअली क्या होता है, there is a various kinds of ligand, बहुत से अलग तरीके के ligand होते हैं बॉडी के अंदर। जैसे सबस्ट्रेट को बाइंड करना हो तो यहां बाइंड करेगा receptor पे, तो यहां पे जो है आपका क्या होगा, biological drama, biological, biological drama, action, biological activity, biological dance within the system. Inhibitors भी होते हैं जो बाइंड करते हैं अगर यहां पे एक्शन को स्टॉप करना हो तो। हार्मोन्स, हार्मोन्स बॉडी के अंदर आपको पता है हार्मोन्स है जो हमारी बॉडी के अंदर function करते हैं। डिफरेंट टाइप ऑफ हार्मोन है, एड्रेनलिन है, एपिनेफ्रिन है, टेस्टोस्टेरोन है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है। मतलब जितने भी हार्मोन की बात करें उसका जो एक्शन होता है वो हार्मोन भी receptor से बाइंड करते हैं। ड्रग्स, जो आप ड्रग्स लेते हो, कोई भी अगर आप दवा या मेडिसिन लेते हो, वो सेलुलर लेवल पे ही काम करता है, नो डाउट सेलुलर लेवल पे हिट करता है। वहां मशीन में जो है आपको जो भी चेंजेस आते हैं, सपोज करिए आपने ड्रग लिया, ठीक है, आपको इम्यून सिस्टम को इवोक करना हो, ठीक है, इम्यून सिस्टम को आपको बूस्ट करना हो, ठीक है, इम्यून सिस्टम को आपको इन्हांस करना हो, तो आप वो ड्रग्स लेंगे, उसके बाद वो इम्यून सिस्टम यानी इम्यून सेल पे काम करेगा और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। या कोई मेडिसिन है, फीवर के अंदर टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो फिर जब आप ये मेडिसिन लेते हैं ना, तो उस सेलुलर लेवल पे ये signalling के जरिए काम करता है। बॉडी में जो है, पता है हमारी बॉडी के अंदर ट्रिलियंस ऑफ cells है, trillion, 27 point some like this trillions body के अंदर सारे cells जो है ना, इस वक्त every cell in this present moment they are preparing, they are manufacturing different type of proteins, different type of genetic, uh, conformational changes, machinery, protein synthesis are going around within our cell. काम कर रहा है इस वक्त प्रेजेंट टाइम में।
न्यूरोट्रांसमीटर, एसिटाकोलिन, एपिनेफ्रिन और न्यूरोट्रांसमीटर डोपामीन, ये क्या है? न्यूरोट्रांसमीटर है। Activators, toxins and signalling lipids. There are various kinds of ligands which act on the receptor, bind on the receptor. ठीक है, तो ये आपके डिफरेंट टाइप के लाइगेंड्स थे। तो ये लाइगेंड्स है जो receptor पे बाइंड करते हैं, और अगर receptor के जरिए बायोलॉजिकल एक्शन होता है, biological action within the system, यही तो CELL SIGNALLING की खूबी है। इसी पूरे होल एनवायरनमेंट को, ये क्या आपका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट जहां पे बाइंड किया, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट बॉडी के अंदर भी हो सकता है और बाहर भी हो सकता है, वो बाइंड करता है सेल के जरिए, सेल के बाहर का एक्सटर्नल एनवायरनमेंट और इंटरनल एनवायरनमेंट, इंटरनल सिस्टम में जो एक्शन प्रोड्यूस होता है, बायोलॉजिकल एक्टिविटी प्रोड्यूस होता है, किसके जरिए? Receptor के जरिए। और ये जो दोस्तों, ये जो बाइंड करता है ligand ना, सपोज करिए ligand जो है यहां पे बाइंड किया, ये ligand है आपका, ये ligand है, ये ligand यहां पे सपोज करिए बाइंड किया, डिफरेंट receptors, डिफरेंट ligand है, और ये ligand जहां बाइंड करता है, ये जो ligand बाइंड करता है, इसको बोलते हैं ligand binding domain. Ligand binding, ligand binding, binding domain, ligand binding domain. तो what are ligands? Ligands क्या है? Ligand जो है ये एक कॉम्प्लेक्स बनाता है बायोमोलिक्यूल्स बॉडी के अंदर, that is receptor, to serve a biological action, biological action, biological process, biological function, activity, जो भी आप कहिए विद इन द सिस्टम, यहां पे एक्शन प्रोड्यूस होता है सेल के अंदर, तो हम उसको बोलते हैं ligand. क्या बोलते हैं? Ligand. और जो बाइंड करता है जहां पे, ये एरिया जहां पे बाइंड करता है उसको बोलते हैं ligand बाइंडिंग डोमेन। क्या बोलते हैं? That is called ligand binding domain, ligand binding domain. तो ये है ligand, ये कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। Ligand, what are ligand? Ligand are the substances which bind to the receptor और biomolecule to serve a biological action, biological drama, biological process, that is called ligand. और यही ligand अगर किसी और प्रोटीन से बाइंड करता है, सपोज करिए किसी और प्रोटीन से बाइंड करता है, किसी और प्रोटीन से बाइंड करता है हमारे सिस्टम में, हमारे सिस्टम में अगर कोई और ligand बाइंड करता है, बाइंड करता है, सपोज करिए ये आपका जाके यहाँ बाइंड करता है और यहाँ पे कोई एक्शन नहीं होता है, नो एक्शन, तो ये receptor नहीं है, ये receptor नहीं हो सकता है, ये receptor नहीं है, तो इसको बोलते हैं ligand.
होल SIGNALLING MECHANISM में अगर हम बात करें सेल MECHANISM में, तो अगर सेल MECHANISM को समझना हो तो LIGAND तो आपको समझ में आ गया, ये एक्सटर्नल जो है डिफरेंट काइंड्स ऑफ LIGANDS है जो RECEPTOR पे बाइंड करता है to modify the action of this cell. इस सेल के एक्शन को मॉडिफाई करता है। यहाँ पे कुछ चीज़ें होती हैं और वो जो ड्रामा जो होता है वो सरफेस पे अगर RECEPTOR है तो ये बाइंड करता है, तो ये यहाँ पे जो एक्शन होता है वो इस तरह का एक्शन जो है दोस्तों प्रोड्यूस होता है। तो ये आपका था LIGAND. अब बात करते हैं RECEPTORS की। RECEPTORS सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। देखिए ये मेम्ब्रेन पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ RECEPTOR है। Different type of ligand bind to their certain specific type of receptor, specific type of receptor पे बाइंड करते हैं to modify the action of this biological system, this cell at a cellular level, at a cellular level. No doubt after cellular level there is action with the atomic level, elemental level, सारे एक्शन होते हैं। लेकिन RECEPTOR जो है वो इतना इंपॉर्टेंट है, ligand receptor cell signalling का अगर the most fundamental basis of cell signalling is the interaction between the ligand and interaction, a ligand and receptor. ये फंडामेंटल है, आपको बताऊं। The fundamental elements, fundamental elements involved in the cell signaling is the ligand and receptor. Ligand and receptor. This is the purpose of cell signaling, to modify the action of cell, to modify the action of biological cell systems at a cellular level as well as at the elemental level and as well as at a atomic level. Now coming to the point, what are receptors? यार दोस्तों ये जो RECEPTORS है, सपोज करिए receptors, talking about this receptors, this receptors, ये जो RECEPTOR है ना, ये, ये जो RECEPTOR है ये थोड़ा सा बड़ा मॉलिक्यूल है। ये receptor, this receptors are macromolecules, macromolecules, macromolecules. Receptor की बात कर रहा हूं, receptors are macromolecule having chemical structure, chemical structure, chemical structure, receptor chemical structure composed of किसका, प्रोटीन का बना हुआ है, composed of protein, composed of protein that receive, that receive signal and then process, process करता है, integrated into the system and then biological Biological fire, biological action, biological fire. तो ligand क्या था? Ligand is just to bind with the macromolecule to serve a biological process. What are receptors? Receptors are chemical structure composed of protein. हमें पता है कि receptor प्रोटीन का बना होता है, which receive the signal and then it process within the system and then it transfer the signal and that may be integrated within the biological system. Within the biological system उसको बोलते हैं हम receptors. That is called receptors. बहुत ही इंपॉर्टेंट है receptors. What are receptors? तो ligand तो बाइंड करता है और जो एक्शन जो है रिसीव करने के बाद सिग्नल उसको फिर प्रोसेस करता है और फिर वो with in the system integrate कर जाता है in the biological system to modify the cell function, activity, whatever you can call, that is called receptors. So receptors are macromolecule, protein, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। You know, whatever happening in this, on this planet, whatever, regardless of anything, if anything is alive and active, there is essentially there is an cell signaling because of cell signaling. Okay, that is clear. That is called, uh, that is called these. So these are the receptors. ये क्या है? Receptors है। अब दोस्तों receptors जो है वो अगर मैं broadly speaking करूं, there are many types of receptors, but talking about the receptors, receptors broadly, अगर broadly, broadly इसको डिवाइड किया जाए receptors को, तो receptors जो है दो तरह के होते हैं। एक receptors, अगर मैं सपोज करिए, एक मिनट, ये receptors, ठीक है, receptors, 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 you know receptors are transducer. इसको अगर समझना हो receptors को, तो ये दो सेल लीजिए आप, दो सेल ब्रॉडली, मतलब ब्रॉडली स्पीकिंग अगर ब्रॉडली देखा जाए तो receptor को क्लासिफाई किया गया, क्लासिफाई मतलब क्लास में डिवाइड किया गया और broken into two parts, broken into two parts, classify किया गया दो पार्ट्स में receptor को। एक ये है दोस्तों, जो receptor आपका प्रेजेंट होता है सरफेस पे, कहां प्रेजेंट होता है? सरफेस पे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये क्या है? ये मेम्ब्रेन है। ये receptor क्या है? ये कहां पे प्रेजेंट है? मेम्ब्रेन पे। कहां प्रेजेंट है? मेम्ब्रेन पे, मेम्ब्रेन पे। एक्चुअली क्या होते हैं वो ligand, वो मॉलिक्यूल, बता रहा हूं, पहला जो receptor प्रेजेंट होता है सरफेस पे, वो ligand जो अंदर नहीं जा सकता है, अंदर नहीं जा सकता है, अंदर पेनिट्रेट नहीं कर सकता है, अंदर अलाउ नहीं है, क्योंकि लिपिड मेम्ब्रेन की वजह से, क्योंकि वो जो ligand है ना दोस्त, वो जो ligand जो आते हैं, कुछ ligand जो होते हैं वो लार्ज मॉलिक्यूल के होते हैं, कुछ लार्ज मॉलिक्यूल्स, लार्ज मॉलिक्यूल्स या highly polar, highly, highly polar, highly polar होते हैं, पोलर सब। तो वो ligand जो पोलर होते हैं या लार्ज मॉलिक्यूल होते हैं, वो मेम्ब्रेन, लिपिड मेम्ब्रेन को, ये लिपिड मेम्ब्रेन है दोस्तों, ये लिपिड मेम्ब्रेन है। अब वो ligand जो लार्ज है या हाईली पोलर है, वो इसको क्रॉस नहीं कर सकते हैं, तो वो सरफेस पे, इस सरफेस पे, इस बाउंड्री पे, यहां पे वो जो है ligand बाइंड करते हैं और अंदर जो है एक्शन अपना जो है वो परफॉर्म करते हैं। वहां पे एक्शन जो है ये, यहां पे एक्शन जो है ट्रिगर होता है, तो यहां पे अंदर होता है, कहां से? सरफेस से, क्योंकि ligand जो होते हैं ना, वो कुछ ऐसे ligand होते हैं जो आपको यहां पे नहीं जा सकते हैं। जैसे PEPTIDE HORMONE है, जैसे peptide hormone, peptide hormone, peptide hormone की बात कर लें, PEPTIDE HORMONE, PEPTIDE hormone आपको पता है, LH, FSH, melatonin stimulating hormone, insulin, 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 आप कोलिसिस्टोकाइनिन, थायरोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन, मतलब जितने भी पेप्टाइड है, प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन, ग्रोथ हार्मोन, मतलब बहुत से ऐसे आपको मिलेंगे, वैसोप्रेसिन, वैसोप्रेसिन, वैसोप्रेसिन। ये दोस्तों जो है ना PEPTIDE HORMONE है, ये एक तो लार्ज मॉलिक्यूल है, पेप्टाइड है जो कि अंदर नहीं जाता है। ये ligand जो है, ये हार्मोन, ये सरफेस पे बाइंड करता है और फिर उसके बाद बायोलॉजिकल एक्शन जो है यहाँ पे वो होता है, यहाँ पे बायोलॉजिकल एक्शन जो है स्टार्ट होता है, बायोलॉजिकल एक्शन। तो ये सरफेस पे एक हो गया receptor जो सरफेस पे पाया जाता है, यानी जितने भी आपके, ये जितने भी थे आपके, वो कहाँ बाइंड कर रहे थे? PEPTIDE HORMONE इस सरफेस पे। कहाँ बाइंड कर रहे थे? इस सरफेस पे बाइंड कर रहे थे। उसके बाद अगर आप बात करें तो अब कुछ जो है पोलर होते हैं, पोलर कैथिकॉल अमीन्स, पोलर जिसको हम बोलते हैं, तो ये तो अब कुछ पोलर होते हैं, पोलर कैथिकॉल अमीन्स जिसको बोलते हैं, कैथिकॉल अमीन्स बोलते हैं, कैथिकॉल अमीन्स, इपिनेफ्रिन, Epinephrine, norepinephrine, dopamine, dopamine, ये भी जो है सरफेस पे बाइंड करते हैं क्योंकि ये चार्ज मॉलिक्यूल है, charge molecule. Even acetylcholine, histamine, prostaglandins, ये क्या है, ये सब क-, ये चार्ज, चार्ज वाले हैं। तो दोस्तों लार्ज मॉलिक्यूल हो, PEPTIDE HORMONE हो या कैटेकोलामीन जो चार्ज हो, एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, डोपामिन, ये सब जो है ना, जितने भी ये हैं दोस्तों, ये सब हिस्टामिन, ये, ये सब सरफेस पे जो है ना, ये सरफेस पे बाइंड करते हैं। ये सारे जो है सरफेस पे जो receptor होता है, क्योंकि ये अंदर पेनिट्रेट नहीं कर सकते, अंदर नहीं जा सकते। लिपिड जो होता है वो क्या होता है, एंटी प्रूफ है, एंटी प्रूफ, दे इंटर नहीं कर सकते हैं, इंटर नहीं कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें, अपोजिट टू that, वो receptor, वो receptor जो अंदर प्रेजेंट होते हैं सेल के अंदर, कुछ receptor होते हैं जो दोस्तों वो सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जहां से ligand, ligand जो है पेनिट्रेट कर सकता है, ligand पेनिट्रेट करके सेल के अंदर जाके वो बाइंड करता है और इसके एक्शन को मॉडिफाई करता है। वो कौन से होते हैं? वो ज्यादातर STEROID HORMONE है, STEROID hormones, STEROID HORMONE जो कि लिपिड सॉल्युबल कहलाते हैं। Lipid soluble, lipid soluble, what is called lipid soluble होते हैं, जो कि बहु-, या स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट के होते हैं, छोटे होते हैं, जो मेम्ब्रेन को, लिपिड बाइलेयर मेम्ब्रेन को, यानी कि इसको क्रॉस कर देते हैं, इसको क्रॉस कर देते हैं। तो एक जो दूसरा टाइप का receptor जो है वो सेल के अंदर जो है, सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, सेल के अंदर प्रेजेंट होता है। तो देखा ब्रॉडली जो है दो तरह के ligand हुए हैं। एक वो ligand जो सरफेस पे बाइंड किया, जो लार्ज मॉलिक्यूल है, हाईली पोलर है, PEPTIDE HORMONE है, L S H, F S H, M S H, ये सारे हैं। दूसरा STEROID HORMONE जो कोलेस्ट्रॉल का डेरिवेटिव है, कोलेस्ट्रॉल का डेरिवेटिव है, वो सेल के अंदर उसका receptor होता है। तो वो ligand जो है वो ये जितने STEROID HORMONE है, जैसे आपका STEROID HORMONE है एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन आपका है, एल्डोस्टेरोन भी कहिए, एल्डोस्टेरोन, विट विटामिन डी, कॉली, कॉली कैल्सीफेरॉल, जिसको कॉली कैल्सीफेरॉल, वाइट, विटामिन डी। तो ये क्या है, ये सब कोलेस्ट्रॉल के डेरिवेटिव है जिसको STEROID HORMONE बोलते हैं, जो अंदर सेल के अंदर जाके बाइंड करता है और यहाँ पे एक्शन को फिर मॉडिफाई करता है, एक्शन को मॉडिफाई करता है। सिंपली अगर मैं बात करूं तो दो ligand है। एक ligand जो है, सपोज करिए ligand नंबर वन, ligand वो PEPTIDE HORMONE है, लार्ज मॉलिक्यूल है, ligand नंबर वन, वो सरफेस पे बाइंड करता है। दो तरह के, वो क्या करता है, सरफेस पे बाइंड करता है। और ligand number two steroid hormone, ये जो है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, ये सर्फ अंदर सेल के अंदर receptor प्रेजेंट होता है जो इसको मेम्ब्रेन को इजीली क्रॉस कर जाता है, क्रॉस कर जाता है, वो होते हैं steroid hormone, that is called steroid hormone. Even आप अगर बात करें तो थायरॉक्सिन, थायरॉक्सिन, थायरॉक्सिन भी अगर बात करें T three T four, T three T four और रेटिनॉइड, विटामिन ए, ये जितने भी है ना, ये स्मॉल हाईली लिपिड है। और ये T three T four ये स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट के होते हैं, छोटे मॉलिक्यूल हैं, वो सॉल्युबल होके वो मेम्ब्रेन में चले जाते हैं। और या तो स्टीरॉइड्स हार्मोन है जो कि आराम से सेल के मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट करके अंदर चले जाते हैं। In a very brief way में अगर मैं आपको बात बताऊं तो दो तरह के ligand broadly मतलब क्लासीफाई किया गया, broadly क्लासीफाई किया गया दो तरह के ligand, दो तरह के ligand. एक ligand जो सरफेस पे बाइंड करे, जो इस receptor के सरफेस पे बाइंड करता है, जो इस receptor के सरफेस पे बाइंड करता है, बाइंड करता है, वो सारे पेप्टाइड जितने हार्मोन होते हैं जो लार्ज मॉलिक्यूल है या कैथिकोलामीन्स जो पोलर होते हैं, नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामिन, एसिटाइलकोलिन, वो सरफेस पे ड्रामा इनका जो यहाँ पे बाइंड होता है, तब यहाँ पे जो है बायोलॉजिकल एक्शन शुरू होता है। दूसरा ligand जो होते हैं वो STEROID HORMONE है जो सेल के अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं, घुस जाते हैं आराम से, लिपिड सॉल्युबल है, ये प्रूफ है, ये अंदर घुस जाते हैं और यहाँ पे जाके आपको जो है बाइंड करते हैं, फिर यहाँ पे एक्शन मॉडिफाई करते हैं। तो, तो CELL SIGNALLING को समझने के लिए ligand एंड receptor का इंटरेक्शन ही सबसे इंपॉर्टेंट है। In a very very simple way अगर मैं बताऊं तो अगर आपको घर के अंदर एंट्री है, एक रूम है, और अगर आपको घर के अंदर एंट्री करनी है तो आप एक बेल बजाएंगे, बाहर अंदर नहीं जाएंगे। जब बेल बजाएंगे तो यानी कि एक हार्मोन, एक ligand बेल बजाता है और बेल क्या, वो receptor है, वो क्या receptor है। फिर अंदर बायोलॉजिकल एक्शन घर के अंदर होती है कि भाई कौन आया कौन नहीं आया, ठीक है। लेकिन बेल बाहर की तरफ जो है वो receptor है और आपने दबाया, that is ligand, ligand है। दूसरा ligand क्या है, वो दरवाजे से बगैर ओपन ही अंदर घुसने की ताकत रखता है। जैसे आपको इनविजिबल मिस्टर इंडिया कहिए तो वो मेम्ब्रेन जो जो दरवाज़ा है वो लिपिड की मेम्ब्रेन है, तो जो STEROID HORMONE होते हैं वो क्रॉस कर जाते हैं बगैर खोले हुए, वो अंदर चले जाते हैं और अंदर उसके पास जाके वहाँ पे जाके जो बैठा हुआ receptor है, एक अंदर receptor, उसको कॉल बेल बजाते हैं, ट्रिंग ट्रिंग करते हैं। तो ये दो तरह के जो है receptor होते हैं, receptor सरफेस पे, एक receptor अंदर होते हैं। और ये जब ligand receptor का इंट्रैक्शन होता है तो बायोलॉजिकल एक्शन होता है। आप बायोलॉजिकल एक्शन होता है मतलब क्या होता है, vibration, reverberation within the cell. दोस्तों पता है, अगर आप थोड़ा सा अटेंशन करें, कॉन्शियस लेवल करें, तो इस वक्त हर सेल में there is vibration, reverberation within the cell. What type of vibration? That is a biological drama, biological function, biological activity is going on rapidly. Within every time, every second, there is a biological activity is going within our cell. That's why our cell is live and active. तो ये हमको बोलते हैं तो कि जब ये ligand और receptor का इंटरेक्शन होता है तो वो जो स्टेट होता है that is exuberant state, full of energy. ये क्या है? Vibration, produce energy to make cell live. Energy क्या होती है? आप देखेंगे metabolism, glycolysis, Krebs cycle, oxidative phosphorylation सारे सेल के अंदर होता है because of this interaction between the ligand and receptors. तो ये हमने एक बेसिक कॉन्सेप्ट जो है तैयार किया है। फिर हम देखेंगे कि कितने तरह के receptor होते हैं, जी कपल प्रोटीन receptor होते हैं, ठीक है, different type of inhibitory receptors होते हैं, तो अलग-अलग टाइप के receptors होते हैं, अलग-अलग टाइप के सिग्नलिंग होता है। There are various kinds of receptors and there are various dimension of biological action. So we will see in the next lecture hopefully. Thank you very much, please subscribe.